विद्यार्थी मित्रों फरी एक वर आप सरूनू हार्डिक्ष वागत छे आपनी पोरतानी योट्यूब चैनल लियोगी गुजराती पर मित्रों आजे तमारी खुब बधी डिमांड ने कारणे एक सरस्मजानों वीडियो बनावानी खास इच्छा थाई छे कारण के अनेक विद्यार्थी वोई वारम वार डिमांड करेती के सहयब गुजराती विशरी नों चोत्यू चेप्टर समझावो और एक खास उधान थी समझी आपो तो खास यद रहाखनु छे कि सत्याग रहास्त्रम कृतिणा लेकक छे विनोबाभावे विनुबा भावे नो पूरु नाम छे विनायक राव नरहरी भावे अटलू याद हुँ जोईये सत्याग रहास्रम एना लेकक नो नाम छे विनुबा भावे अने आ पाठनो साहितिय प्रकार छे आत्मक थाखंड अने लेवामा आवियो छे अहिन सानी खोजमाती तो आ चार वस्तो आपनने याद रहे शे पेल्लू कृतिनु नाम सत्याग रहास्रम एना लेकक छे विनुबा भावे विनुबा भावे नो पूरु नाम छे विनायक राव नरहरी भावे अने आ सत्याग रहास्रम कृती लेवामा आवि छे अहिन सानी खोजमाती अहिन सानी खोज सूँ छे तो के ए विनोबा भावे ना जे जीवन प्रसंगो छे एनू संकल अनुखे खाल समझ जो विनोबा भावे ये आत्म कथा लखी न थी पण एने जे टुकमा एना जीवन ने रजू करता एने जे प्रसंगो लखिया छे प्रसंगों माथी एक प्रसंग अहिया लेवामा आवियो छे तो ए जे प्रसंगोंनु संकलान छे ए बध्धा जिवनना विनुबा भावेना जिवनना बध्धा प्रसंगों छे ए प्रसंगोंने एक ठाकरीने एक पुस्तक बनावामा आवियो छे औने ए पुस्तक नुँ नाम राइखु छे अहिन सानी खोज एटले एने अहिन सानी खोज छे विनुबा भावे नी आत्म कथा कही शकाई तो अहिन सानी खोज माथी आ लेवा माँ आवियुचे साहिति प्रकार छे आत्म कथा खंड अहिन सानी खोज माथी एक विनुबा भावे नो जीवन प्रसंग छे आ कईयो प्रसंग छे तो एपन याद रागजू कि आ प्रसंग छे एक कई रिते महात्मा गांधी तरफ विनुबा भावे आकर्शाना अथ वतो कही ए तो विनुबा भावे छे ए महात्मा गांधी ना कई कई रिते अनुयाई बनी ग्या, कई रिते एना फ्रेवक बनी ग्या, अने कई रिते विनुबा भावे गांधी जी साथे जोडाया छे ए वात ने ए प्रसंग ने रजु करतु आखो पाठ छे, आखोई आत्म गथानों खंड छे, ए पहला आपणे पाठ ने शरुवाद करिये ए पहला आपणे विनुबा भावे नो सामान्य परीजी जोईए, तो विना एक राव नरहरी भावे एनुपुरु नाम छे, तेवो मूर छे महाराष्ट्र ना छे, खाज याद रग जो, विनुबा भावे बीन गुजराती व्यक्ती छे, ए गुजरात मा रहता नोता, मूर गुजरात नानोता, पन मूर महाराष्ट्र ना, राइगड जिल्ला ना, गागोद गाम ना, तेवतनी हता, पन एना पिताव्यवसाई अर्थे वड़ो ग्रामा रहता होवा ती ए गुजरात मा आवेला, अने पचिती पाचुग महाराष्ट जवानो थाएलू, पन गांधी गांधी जी प्रती ए öने खुब प्रेमातु, अने गांधी जीनी साथे सत्याग रहाष्र मथवा तो गांधी जीनी साथे जे क्रांती कारी प्रवर्वलतिमा जोडावानी तेवर इच्छा होवाना कालने तेवो गुजरात मा आवेलीने वसी हाता, तो खास समझवानों यह चाहिया आये कि विनोब भावे मूड मराठी हता एटले कि महाराष्ट्र ना हाता पन गांधीजी प्रति एन्य खुब प्रेमतों गांधीजी नी साथे साथे एन देश शेवा करवानों खुब इच्छा आती एन्य देश माटे के करवा नी एन्य आपणा देश ने आजाद कर આ એ સમેની વાજ છે જારે અપણા દેશની અંદે અંગે જોનુ શાષણ ये समाई अंग्रेजोना शाषन माथी भारतने छोड़ावा माटे जे आपणा क्रांती कारियो प्रवृत्त थया हता महात्मा गांदीनी साथे विनोबा भावे पन ए घता तो आ क्रांती कारी प्रवृत्ती मा जोड़ावाना कारेणे महात्मा गांदीनी साथे विनोबा कई रिते महात्मा गांदीनी साथे जोडाना एनू आखो प्रसंग छे विनुबा भावे छे ने लबुग भारतनी बद्दी भाषाओने आवरती ती मातर मराठी तो हता साथे गुजरात मा रहताले मराठी ने गुजराती तो ना आवरती जोई पाण भारतनी जे 23-24 मुख्य मुख्य भाषाओ छे ये बद्दी भाषाओना सारायवा जानकार पन तेवो हता एन। खास हेतु लक्षी मा वारे वारे पूछाई वो प्रश्ण छे के तेमने भुदान यात्रा निमीते भारत ब्रमन करीने गरीबो माटे हज्जारो एकर जमीन एकत्र करेली तेवो गांधी जीना आध्यात्मिक वारसदार पन खास आवो प्रश्ण पुछाई शके हतु लक्षी मा के गांधी जीना आध्यात्मिक वारसदार तरीके कौन छे तो गांधी जीना आध्यात्मिक वारसदार तरीके विनुबा भावे छे अने विनुबा भावे नी पुदान या आत्राक एवाती एनी बास थी जमीन भूवत ले जमीन ओनु दान लेता अने एक गरीव लोको माटे एने दान मा आपता हाटा आउसर श्मजानु कारियें छे विनुबा भावे करेलो छे तो आठायो विनुबा भावे नो टूको परी छे एना थोड़ाक फुस्तको ना नाम अपन यादराग जो तेमने घणाबदा पुस्तको लखेया छे तेमा मुख्य छे गिताप्रवाज नो कुरान सार, शिक्षन विचार, भारतिय संस्कृती, विग्नान औने आध्यात्म आयना मुख्य मुख्य पुस्तको छे अवे आपड़े सत्याग रहस्रम कृती नी विनुबा भावे कहा छे के नानो हतो त्यार्थी जमारू ध्यान बंगाड औने हिमाले भणी खेचाएली रहतू, बनी अटले तरफ, विनुबा भावे कहा छे को नानो हतो त्यार थी, आ बेस्थडे जवा माटे मारू मन हम्मेसा उस साहित रहतू, कई आ बेस्थड? तो क भंगाड अने हिमालाई तरफ बनी अगले तरफ आ बे जग्याई जच्वा तर जवा नु मन आने शदद फाईा करतो। हुँ बंगाड औने हिमालाई जवाना सपना मां महालिया करतो एक तरफ बंगाड नी वंदे मात्रमनी क्रांती नी भावना मने खेंचती तो बिजी तरफ हिमालाई नो गुनानी योग मने खेंचतो हिमालई अने बंगाड बेवना रस्ता पर काशी नगरी पड़ती हती करन संजोगे हुँ त्यां आवी पहुचियो हतो परंतु न हुँ हिमालई गयो न बंगाड खासे अतराग जो विनुबा भावे ने बे सड़े जवानी तिव रहिच्छा हती एक छे बंगाड जियां वंदे मात्रमने क्रांती हती अने बीजी जग्या छे हिमालई जियां शांतीन अबनान योग चालू हतो तो आ बे जग्याए माथी कई जग्याए जाओ इनी असमन जस्मा विनुबा भावे हता अने एवी जग्याए पहुचिय जाई छे ज्यां ते बन्नेना रस्ता छे औने ए जग्या छे काशी नगरी त्यां पहुंचिया छे हवे जुईए के त्यां क्या जाई छे हुँ गांधी जी पासे गयो और मने एमनी पासे हिमालै ने सांती और बंगाड ने क्रांती ब्याव शांपडिया अटले मढिरा विनस बाची कहा छे के मने बंगाड अथवतो हिमालाि इसले जवानी तिवर इच्छा हती अने आ बेनू एक स्थान छे आ बन्ने जग्याई जवानों रष्टू जिया पड़े छे एक आशी नगरी पहुचियो छे अवे एक क्या जाई छे अने आगड पोतानी वास्तविकता जनाता कहे के हुँ नतो बंगाड गयो अने नतो हिमाले गयो पण हुँ एक एवी जग्या गयो के जिया मने बंगाड नी क्रांती अने हिमाले नी शांती अब ने वस्तु मने एकच जग्याई मड़ी गई एटले के ए कहे चे के हुँ महात्मा गांधी नी पासे पहुची गयो हुँँ काशी नगरी पहुँची गए यो त्या हुँझे पामियो ते क्रांती अने शांती बन्ने नो अपूर्व संगम हतो विनुबाज़ी कहा चे के मने महात्मा गांधी पांसे थी जे मढईव एक क्रांती नो समनाअटी शब्द थाई परिवर्तन क्राम्ती एटले परिवर्तन ए समये अंग्रेजोनु शाषन भारतनी उपर हतु एन भारतना शाषन मा परिवर्तन लावुतु एटले के भारतनु शाषन प्यारे लावुतु ए माटेना गांधी जी अने आपड़ा क्राम्ती कारीव लोको प्रवरुत दहता तो क्राम्ती महात्मा गान्धि नी पासे विनुबा है जी पहुँचे चेना कहाँ जे defo त्याना हिंदु विश्व विद्यालेमा बापुनु आ भाषन थयु हतु। पुछातो शब्द चे काशी नगरीनी अंदर थयला बापुना जे भाषन अतु एनी मुख्य वात शुँ अती तो के निर्भाईता वगर अहिंसा चालीज न शके। परम सेव्य अहिंसा चे। जुडी काडिया आटले एने खुब खिजाया, त्यारे आपणी उपर अंग्रे जुनू शाषन छे, आपणी प्रजा, आपणी प्रजा छे, किटली हेरान थाई रहेचे, बिचाल आउने भुखिया छे, जम्मवा पन मरतू नथी, एने आणे आवी परिस्तितिमा तम्मे जाया, विनुबाजी आगड कहाएचे, हुँ तिया पहुचियो, त्यारे आ एतिहाशिक भाषन थाई एक महिनो विति गयो हतो, तो पन नगरी मा एनो प्रभाव हतो, जारे में ए भाषन वाचियो, त्यारे केटलीक शंकाओ, मने प्रश्नो, अने प्रश्नो, मारा मनमा चा विनुबाजी कहाएचे, हुँ तिया पहुचियो, त्यारे तो आ भाषन पुरू थाई गयो हतो, अने एने उपर एक महिनो विति गयो हतो, पन हजी पन क्याक ने क्याक एने विशे खुब चचाओ थती, आ गर्मा गरम भाषन नी खुब चचाओ थती हती, अने ए भाषन ग सामे धर्तो एक पत्र में बापुना नामे लख्यो एमने ए पत्र नो मने खुब सरस जवाब पणाप्यो विनुबाजी ने गणाबधा प्रश्णो थया अहिंसाने लगता एने जे वात वात करीती इनो जे मुख्य विशाई हतो एना उपर जे वात करीती तो ए लखान ए जवाब आपिया अगर कहा छे 10-15 दिवश पची फरी में एमने शंकावो पूछी त्यारे एमनुँ एक पत्तु आवियू पत्तु एटले पत्र के अहिंसा आंगे जो प्रश्णो छे अहिंसा आंगे जे प्रश्णो छे तेनू समाधान पत्र विभार्थी न थैशके ए जानी वात महात्मा गांधिये करी विनुबाजी ये पाचो प्रश्णो पूई छो एने पाचा प्रश्णो लगता पत्र लख्यो तेरे महात्मा गांधिये स्पष्ट के दू कि अहिंसा विशे ना जे तमारा हवे उंडान ना जवाबो छे अहिंसा विशे तमारे योहार्थी न थैशके ए माटे तो जीवन साथे नो स्पर्श चोईए एटले थोड़ा दिवस मारी पासे आस्रम मा आवो अने रहो तो धिरे धिरे वात्चेत चालती रहे एमनो आ जवाब के समाधान वातो थी नहीं जीवन थी थशे मने स्पर्शी गयो आप रश्ण पन वा आप छे विनो बाजी ने स्पर्शी गई